कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे हो गए। आज के इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं pi network और ice network से जुड़ी कुछ छोटी बड़ी अपडेट जो कि आप लोगों के साथ में शेयर करने जा रहा हूं। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। चैनल पर नए हो गए दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। इंडोनेशिया, अमेरिका, चाइना, भारत चारों देशों से बहुत अच्छा न्यूज pi network कम्युनिटी के लिए निकल कर आ रही है। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। चैनल पर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि भाई एक लाइक से मुझे काफी ज्यादा मोटिवेशन मिलता है। और हाँ दोस्तों, टेलीग्राम को तो भाई ज्वाइन करना बिल्कुल भी मत भूलना, क्योंकि टेलीग्राम के अंदर मैं जितना भी न्यूज हो पाता है वो मैं आप लोगों को सबसे पहले प्रोवाइड करवाता हूं। तो टेलीग्राम आप जरूर से ज्वाइन करिएगा। इसके साथ साथ तीन free mining मैंने बताया है वो जरूर से आप यहां पे देख लीजिएगा, और तीनों माइनिंग का लिंक मैंने अपने टेलीग्राम पर दे दिया है। टेलीग्राम को जरूर से ज्वाइन कर लेना, क्योंकि पाई से जुड़ी सारी अपडेट और एयर ड्रॉप आप देख सकते हो, मैं एयर ड्रॉप भी आपके साथ में शेयर कर रहा हूं। देखो पहला एयर ड्रॉप, फिर देखो यहां पर कोई न्यूज आ गया वो, फिर दूसरा एयर ड्रॉप, मतलब कि एयर ड्रॉप आपको बहुत सारे मिलेंगे हमारे टेलीग्राम के ऊपर। आपका अगर प्रॉफिट ना भी होना तो लॉस नहीं होगा, बस इतना आप समझ लो। तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक मैंने दे दिया डिस्क्रिप्शन में। चलिए दोस्तों बिना किसी तरीके वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले दोस्तों आइस का छोटा अपडेट है जो कि आपको जानना चाहिए। हम पहले ice network की तरफ शिफ्ट करते हैं। ice network का मेन नेट लॉन्च होने जा रहा है सात अक्टूबर दो हज़ार चौबीस को, और दिसंबर दो हज़ार तेईस तक ice network Ethereum network के ऊपर लॉन्च होता हुआ नजर आएगा, ऐसा उड़ता उड़ता र्यूमर आ रहा है। इसके साथ साथ ice network coin market cap के साथ में काफी सारा कोलैबोरेशन भी करने जा रहा है, उसके साथ साथ काफी सारा कॉन्ट्रैक्ट भी साइन हो रहा है। तो ये तो क्लियर हो गई है कि ice network दिसंबर में लॉन्च होता हुआ नजर आने वाला है। तो मेक श्योर आप अपना KYC स्टेप वन कंप्लीट कर लीजिएगा, KYC टू भी कर लीजिएगा अगर आपको शो कर रहा होगा तो। अदरवाइज दोस्तों मैंने KYC के बारे में ऑलरेडी आपको वीडियो में बताया है कि आप कैसे KYC कर सकते हो। इस वीडियो के अंदर मैंने बताया है स्टेप बाय स्टेप आपको कैसे KYC करना है। चलिए दोस्तों अब आते हैं अगले न्यूज के ऊपर जो कि pi network के लिए सीधा निकल कर आ रहा है। आप यहां पे देख सकते हो कि pioneers India Indonesia is hosting a P to P food barter event with Pi payment based on GCV value, यानी कि दोस्तों तीन लाख चौदह हजार एक सौ उनसठ डॉलर के अकॉर्डिंग इंडोनेशिया में एक फूड बार्टर का इवेंट रखा गया और यह इवेंट काफी ज्यादा सक्सेसफुल भी हुआ है, ऐसा वहां के कम्युनिटी का कहना है। और ये जो बार्टर सिस्टम है, ये जो इवेंट है, इस तरीके का इवेंट आपको USA के अंदर, चाइना के अंदर, इवन इंडिया के अंदर भी अब बहुत जल्द देखने को मिलेगा। बाकी वियतनाम, इंडोनेशिया, चाइना, हांगकांग जैसे कंट्रीज के अंदर ऑलरेडी बहुत सारा सक्सेसफुल इवेंट हो चुका है, लोगों ने बढ़ चढ़कर भी सपोर्ट किया है।
आप लोग कमेंट करके बताइए इस तरीके का इवेंट इंडिया के अंदर होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। बाकी दोस्तों चलते हैं कुछ और अपडेट के ऊपर, जहां पे अगर हम बात करें तो पाई कोड टीम का एक अपडेट आया है और ये कह रहे हैं कि काफी सारा जो KYC स्टक हुआ पड़ा है, जो भी लोगों का KYC नहीं हो पा रहा था, अब उसके ऊपर बहुत जल्द काम किया जाएगा और सारे लोगों का KYC फाइनल करके मार्केट में आपको देखने को मिलेगा pi network मेन नेट लाता हुआ। बाकी दोस्तों कुछ और न्यूज के ऊपर अगर हम शिफ्ट करें तो यहां पे आपको दिख रहा होगा the pioneer communities holding meeting in full swing to reach more consensus and help Pi go further. लगातार इवेंट हो रहा है, मीटिंग हो रहा है, पाई को सपोर्ट किया जा रहा है, छोटे से छोटे दुकान से लेके बड़े से बड़े आ, कंपनीज अब पाई के साथ में आ रहे हैं। अब बड़े कंपनीज का मैंने नाम लिया तो आइए बात करते हैं अमेजॉन का। बहुत ज्यादा पॉसिबिलिटी बताया जा रहा है कि आने वाले समय में pi network का जैसे ही मेन नेट आएगा अमेजॉन एक्सेप्ट करता हुआ नजर आ सकता है। ऐसा बहुत सारा र्यूमर्स निकल कर आ रहा है। उसके साथ साथ दोस्तों चाइना जैसी बड़ी जाइंट, चाइना जैसी बड़ी कंट्री लगातार सपोर्ट कर रही है पाई को। और मैंने कई बार वीडियोस में बताया है कि चाइना ही पहला कंट्री था जिन्होंने बिटकॉइन को सपोर्ट किया था और आज के डेट में आप बिटकॉइन का कारनामा देख सकते हो कि कहां से कहां बीटीसी पहुंच चुका है। वही चीजें आज आपको पाई के साथ देखने को मिल रही है। और पाई जिस तरीके से फैलता चला जा रहा है दोस्तों, 40 मिलियन पाइनीर्स के साथ में अवेलेबल है मार्केट में कि जब इनका मेननेट आएगा ये मार्केट को सीधे लीड करेगा। आप इतना समझ जाओ, सबसे ज्यादा होल्डर पाई का ही होने वाला है पूरे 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 क्रिप्टो करेंसी मार्केट में। भाई मैं आपको क्लियरली बता रहा हूं, कोई भी बिटकॉइन हो, बीएनबी हो, इथीरियम हो, सबसे ज्यादा होल्डर आपको pi network के ही देखने को मिलेंगे। उसके साथ साथ pi network का ही सबसे ज्यादा यूज केस भी आपको मार्केट में देखने को मिलेगा। अगले न्यूज के ऊपर अगर हम शिफ्ट करें दोस्तों तो Pi coin can be used with Visa, Mastercard, BTC, Ethereum, US dollar and more via decentralised exchange. आप यहां पर देख सकते हो दोस्तों कि बहुत सारा कंपनी अब pi network के साथ इंटीग्रेट करेगा, जहां पे बड़े-बड़े जाइंट का भी नाम है, जाइंट कंपनियां की भी नाम है, जैसे कि मास्टर कार्ड हो गया, वीजा हो गया, बिटकॉइन हो गया, इथीरियम हो गया। और ये सर्विसेज टोटली डिसेंट्रलाइज्ड ब्लॉकचेन के वाया प्रोवाइड कराएगा कौन? pi network. एक और बड़ी अपडेट है दोस्तों, पता है क्या? आपने नाम सुना होगा ना इंडिया पोस्ट का, इंडिया के अंदर जो काम करता है लॉजिस्टिक का, एग्जैक्टली आपको pi network भी इस तरीके का काम करता हुआ नजर आने वाला है वर्ल्ड वाइड। और अगर सोचो इस टाइप का अगर सर्विस इंडिया में चल गया तो भाई पाई का फिर फ्यूचर क्या ही होगा वो आप समझ सकते हो। पाई बेसिकली अपने आप को जितना ज्यादा हो पा रहा है उतना ज्यादा यूज केस बनाने में काम कर रहा है, क्योंकि भाई बिटकॉइन तो देखो तुक्के से चल गया है ना, मतलब मैं क्लियर आपको बता रहा हूं, बिटकॉइन का यूज केस है मानता हूं, क्रिप्टो का मदर है, मतलब कि कहीं ना कहीं अगर हम बात करें mother of crypto currency bitcoin है, बिटकॉइन से ही लोग क्रिप्टो करेंसी को जान रहे हैं, लेकिन pi network को लोग कैसे जानेंगे? तो इसी के ऊपर ही पाई कोर टीम कहीं ना कहीं काम कर रही है। जितना ज्यादा से ज्यादा यूज केस हो पा रहा है pi network का बनाने का कोशिश किया जा रहा है। तो ये काफी ज्यादा पॉजिटिव स्टेप है मेरे हिसाब से, कहीं ना कहीं लग रहा है। बाकी दोस्तों आपकी क्या राय है इसके ऊपर, आप अपनी राय कमेंट करके बताइएगा। और एक बात, बाइनांस के जैसा पाई एक्सचेंज भी आने की संभावना है, लेकिन कब आएगा भाई तो इसका अभी पता नहीं है। जैसे ही मेननेट आएगा धीरे धीरे चीजें आपको मार्केट में होती हुई नजर आएगी। आप अपनी राय भी कमेंट करके जरूर से बताइएगा। सिटी बैंक के अंदर अगर हम बात करें तो सिटी बैंक इंडोनेशिया का जो है वो टेस्ट कर रहा है पाई के ब्लॉकचेन को, और वन आईडीआर यानी कि इंडोनेशियन रुपया को पचास हजार डॉलर के बराबर में लेके चल रहा है, और एक्सचेंज रेट को यहां पर रखा हुआ है और ब्लॉकचेन में टेस्टिंग किया जा रहा है। यानी कि Pi blockchain City Bank of Indonesia के साथ में इंटीग्रेट होने की पॉसिबिलिटी बताई जा रही है। तो ये भी एक काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव स्टेप हो जाता है pi network के लिए। इससे pi network के कम्युनिटी में काफ़ी अच्छा खासा पॉजिटिव रिस्पॉन्स हम लोगों को देखने को मिल सकता है। इसके साथ साथ दोस्तों एक डेंटल क्लिनिक है, कहाँ पे जानते हो? डेंटल क्लिनिक है, हंड्रेड परसेंट पेमेंट एक्सेप्ट कर रहा है, वो भी pi network के साथ में। काफी सारा ऐसा कंपनी है, वो क्या बोलता है ना कि थोड़ा पैसा आप फियाट करेंसी में दे दो, यानी कि आईएनआर यूएस डॉलर में, और आधा आप पाई में दे दो। लेकिन यही एकमात्र सर्विस दे रहा है जो कि फुल पेमेंट एक्सेप्ट कर रहा है पाई के वाया। तो ये भी एक अच्छी पहल कहीं ना कहीं हो जाती है। और ये चीजें जो है वो आपको वियतनाम में देखने को मिलेगी। तो वियतनाम हो गया, इंडोनेशिया हो गया, चाइना हो गया, USA हो गया, ये चार बड़ी जो देश है वो पाई के साथ समझो भाई एकदम हाथ से हाथ, साथ से साथ मिला के चल रहा है, कदम से कदम मिला के चल रहा है। बस हम लोगों को वेट है कि इंडिया के अंदर भी कुछ इस तरीके के इवेंट्स देखने को मिले, और मैं आप लोगों को इसी तरीके का न्यूज़ लगातार शेयर करता रहूंगा। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर देना। और हाँ दोस्तों, टेलीग्राम को तो भाई ज्वाइन करना बिल्कुल भी मत भूलना, क्योंकि टेलीग्राम के अंदर मैं जितना भी न्यूज़ हो पाता है वो मैं आप लोगों को सबसे पहले प्रोवाइड करवाता हूं। तो टेलीग्राम आप जरूर से ज्वाइन करिएगा। इसके साथ साथ तीन फ्री माइनिंग मैंने बताया है, वो जरूर से आप यहां पे देख लीजिएगा। और तीनों माइनिंग का लिंक मैंने अपने टेलीग्राम पर दे दिया है, टेलीग्राम को जरूर से ज्वाइन कर लेना, क्योंकि पाई से जुड़ी सारी अपडेट और एयर ड्रॉप आप देख सकते हो, मैं एयर ड्रॉप भी आपके साथ में शेयर कर रहा हूं। देखो पहला एयर ड्रॉप, फिर देखो यहां पर कोई न्यूज आ गया वो, फिर दूसरा एयर ड्रॉप, मतलब कि एयर ड्रॉप आपको बहुत सारे मिलेंगे हमारे टेलीग्राम के ऊपर। आपका अगर प्रॉफिट ना भी होना तो लॉस नहीं होगा, बस इतना आप समझ लो। तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक मैंने दे दिया डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं दोस्तों किसी और नए वीडियो के साथ।